एस उसका Genfone Max Pro M2 लें या Realme 2 Pro लें कौन सा मोबाइल बेस्ट रहने वाला है किसकी स्पेसिपिकेशन बेस्ट रहने वाली है किसका मोबाइल की परफॉमेंस बेस्ट रहने वाली है तो सारी इंफॉर्मेशन सारे डाव टाच किस बूर्ड में आपको क्लियर करके देने वाला ह उन दोनों मोबाइल में उसे क्या मोबाइल बेस्ट हैने वाला है किसमें आपको खास फीचर्स मिल जाते हैं किसका смट की दिन वाला चली दोस्तों जादा टाम बेश ना करते हुए विडियों को explain करते हैं तो दोस्तों बात कर ले थे दोनों के display के बारे में तो यहाँ पर Realme 2 Pro की जो display आपको 6.3 इंचिस की full HD display आपको देखने को मिल जाएगी वहाँ पर आपको Gorilla Glass 3 protection के साथ आपको वहाँ पर इसकी display देखने को मिल जाएगी और दोस्तों बात कर ले थे हाँ पर Genfone Max Pro M2 की बारे में तो यहाँ पर आपको 6.26 इंचिस की यहाँ पर full HD display आपको देखने को मिल जाएगी वहाँ पर आपको नौस देखने को मिल जाएगी उसकी display में और यहाँ पर आपको Gorilla Glass 6 का protection मिल जाता है जिया दोस्तों यहाँ पर आपको Realme 2 Pro में Gorilla Glass 3 का protection मिल जाता है और यहाँ पर आपको Pro M2 में यहाँ पर आपको Gorilla Glass 6 का protection मिल जाता है दूस्त आफ बात कलेते हैं दोनों मोबाइल को के मेरा के बारे में तो यहां पर रिएल में 2 प्रों के मोबाइल की बात की जाए थो यहां पर आपको रियर केमरा आपको 16 2பेक्सल का वहाँ पर रियर केमरा देखने को मिल जाएगा और front camera आपको 16MP का मिल जाएगा दोस्तों बहीं बात कर लेते हैं तो उसके Genphone Max Pro M2 के camera के बारे हैं तो वहाँ पर आपको 12MP 5MP का rear camera देखने को मिल जाएगा यहाँ अगर front camera की बात की जाए तो यहाँ पर 13MP का front camera मिल जाएगा LED flash के साथ जाए दोस्तों आपको front में भी LED flash देखने को मिल जाएगी Max Pro M2 में अगर दोस्तों दोनों camera के comparison किया जाए तो यहाँ पर Realme 2 Pro का 16MP 2MP का camera है वहीं यहाँ पर Max Pro M2 का यहाँ बारा प्लस 5MP का यहाँ पर rear camera है तो यहाँ पर rear camera की बात की जाए तो दोनों ही camera में आपको अलग-अलग aperture मिल जाती है वहाँ पर आपको Realme 2 Pro का जो rear camera होगा वो काफी अच्छा है यहाँ पर night में photo click करके देने वाला है अगर depth camera की बात की जाए बलर आपको यहाँ पर Max Pro M2 में ज़्यादा देखने को मिल जाएगा गयर काकपी अच्छा दोस्तों आप बात करेथें दोनों के front camera में यहाँ पर Max Pro M2 का जो 13 feels Alterồng přीक्सलों ka camera है और वहीं यहाँ पर रेल्मी 2 Pro 16 miles selfie camera है जोंनों 2 Pro का में काफी अच्छा हो सकता है जेसे जिन फॉन हे क् तो यहां पर आपको 559 Táरह इंच पेटरी जातीया जो का अच्छी बैटरी आप पर काफी बड़ी बैटरीयं वहीं बात कर लेते हैं रेयलमी टूप ड्रों कहीं पहां पर Android Oreo पर बर्क करने वाले हैं तो आप बात कर लेते हैं दोनों के बेरियंट के बारे में तो यहां पर आपको SO Genfone Max Pro M2 में आपको 3GB प्लस 32GB, 4GB प्लस 64GB, 6GB प्लस 64GB आपको इस टोरेज देखने को मिल जाएंगी दोस्तों आप बात कर लेते हैं Max Pro M2 के प्राइस के बारे में जो इसका यहां पर 3GB प्लस 32GB का बेरियंट है वह आपको यहां पर 13,000 रुपए में पढ़ने वाला है 12,999 रुपए में और जो 4GB प्लस 64GB का बेरियंट है उसकी प्राइस की बात किया है वह आपको यहां पर 15,000 र बेरियंट की वह आपको 17,000 मतलब 17,000 रुपए में पढ़ने वाला है 16,999 रुपए का और बही बात कर लेते हैं यहां पर दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं कौन सा मोबाइल आपको लेना चाहिए तो यहां पर आपको 4GB प्लस 64GB बेरियंट यहां पर Max Pro M2 देता है यहां पर 15,000 का वहीं आपर Realme 2 Pro देता है आपको 14,000 का एक हजार का डिफ्रेंस आपको दोनों ही फॉन में मिल जाएगा आप वह दोस्तों यहां पर front camera आपको अच्छा लगता है तो यहां पर आप Realme 2 Pro के साथ जा सकते हैं I hope you guys आपको दोनों के comparison आपको समझ में आ गए होंगे आपके सारे doubt clear हो गए होंगे दोस्तों इन दोनों मोबाइल में से आपको कौन सा मोबाइल अच्छा लगता है तो बताना जर चैनल ओल तिंग सीजे के साथ तब तक के लिए धन्यवाद